अब इस आइकन को मैं थोड़ा सा कलर दे देता हूँ ग्रे वाला जो हमने सारे आइकन में यूज़ किया है। सो एस एक्स के अंदर हम लोग डिफाइन करते हैं कलर प्रॉपर्टी और इसको मैं कर देता हूँ ग्रे। आफ्टर दैट मुझे यहाँ पर एक और आइकन चाहिए। सो बेसिकली जो गूगल ट्रांसलेटर है मैं उसको एक बार वापस से ओपन कर लेता हूँ ताकि मुझे रेफरेंस मिलता रहे गूगल ट्रांसलेटर का। एंड यहाँ पर हमारे पास में एक आइकन है जो कि हमने लगा दिया है। दूसरा जो स्पीकर का आइकन है ये तभी दिखता है जब यूज़र कुछ टाइप करा होता है, यानी कि यहाँ पे जो इनपुट की वैल्यू है अगर वो नॉट नल है या नॉट एम्प्टी स्ट्रिंग है तभी हमको दिखाना है। सो एक काम करते हैं, Material-UI पे जाते हैं और आइकन का जो आइकन है उसको हम लोग पहले उसका इंपोर्ट स्टेटमेंट ग्रैब कर लेते हैं। तो let me open the icons, material icons, and हमको टाइप करना है speaker. So volume up icon, इसको मैं करता हूँ कॉपी और इसको मैं कर लेता हूँ मेरे कोड में पेस्ट। सो आई थिंक मैंने ऑलरेडी पेस्ट करके रखा था, but you can paste that code. इस वॉल्यूम अप आइकन को मुझे कंडीशनली शो करना है। So just after my microphone icon मुझे एक कंडीशन लगानी पड़ेगी। कंडीशन बेसिकली ये होगी कि हमारा कैरेक्टर काउंट जो हमने एक वेरिएबल ऊपर में बनाया था उसकी अगर वैल्यू ज़ीरो से बड़ी है, यानी हमने कुछ टाइप कर रखा है, तब हम लोग दिखाएंगे हमारे इस आइकन को। सो आइकन बटन अगेन मैं यूज़ कर रहा हूँ, आइकन बटन। आइकन बटन के अंदर हमको बेसिकली हमारा आइकन जो वॉल्यूम अप आइकन है इसको डाल देना है एज अ कंपोनेंट। इस बटन के ऊपर भी हम लोग कलर लगा देते हैं, कलर चेंज कर देते हैं इस बट इस आइकन का भी कलर मैं इसको डिफाइन कर देता हूँ grey again. So I think else condition मुझे यहाँ देनी पड़ेगी। सो अगर कंडीशन ट्रू हो रही है यानी हमने कुछ टाइप कर रखा है तब आइकन दिखाओ, अगर कंडीशन फॉल्स होती है तो कुछ नहीं दिखाना, इसलिए मैं यहाँ पे केवल एम्प्टी स्ट्रिंग लिख देता हूँ। सेव करते हैं हमारे फाइल को और जाते हैं हमारी एप्लीकेशन में। अभी कुछ नहीं दिख रहा, जैसे ही मैं यहाँ पर कुछ टाइप करूँगा यू कैन सी हमारा जो आइकन है वो बड़ा अच्छे से मुझे दिख रहा है। अभी हम लोगों को एक काम और करना है, यहाँ पर ये आइकन सेंटर में आ रहा है, इसको मैं चाहता हूँ स्टार्टिंग में आए। सो एक काम करते हैं हम लोग, हमको क्योंकि इन दोनों ही आइकन्स को एक साथ स्टाइल करना है, हम इनको एक डिव में रैप कर देते हैं। सो मैं एक और डिव ओपन करता हूँ और इस डिव के अंदर मैं ये सारा कोड डाल देता हूँ। अब इस डिव के ऊपर सबसे पहले तो जो आउटर डिव है जिसमें हमने स्टाइल दिया था डिस्प्ले फ्लेक्स जस्टिफाई कंटेंट, यहाँ मैंने सेंटर देखे रखा है, इसको मैं कर देता हूँ स्टार्ट, क्योंकि अगर मैं सेंटर रखूँगा तो आई थिंक जस्टिफाई कंटेंट हमको सेंटर स्टार्ट भी नहीं देना चाहिए, हमको देना चाहिए space between, B E T W double E N between, P E T W W N between, yes. So जैसे मैंने स्पेस बिटवीन दिया तो ये दो आइकन यहाँ आ गए, और जो हमारा पहला इसका जो पैर, इस पेरेंट का जो पहला चाइल्ड है उसके जितने भी आइकन्स हैं, जितने भी एलिमेंट है वो स्टार्टिंग में आ गए, और जो दूसरा डिव होगा इस डिव के अंदर उसके सारे जो एलिमेंट होंगे वो राइट साइड में आ जाएंगे। So that's what we wanted. Icon में थोड़ा सा इसका जो स्टाइलिंग है उसको फिक्स कर देते हैं हम थोड़ा सा। ओके, फॉर्मेटिंग में लास्ट में इसको सेट कर दूंगा, लास्ट में हम लोग फॉर्मेट कर देंगे। अभी के लिए काम करते हैं, यहाँ पर जो हमने डिव क्रिएट किया है इस डिव के बाद हमको जो दूसरी चीज़ें ऐड करनी है वो ऐड कर लेते हैं। सो, um, फॉर्मेटिंग थोड़ा सा इसका ठीक नहीं है। ये हमारा मेन डिव, ये मेन डिव हमारा यहाँ पे एंड हो रहा है, इसको मैं कर देता हूँ थोड़ा सा फॉर्मेट। और इस डिव के अंदर में है ये है हमारा चाइल्ड डिव। एक और डिव हम लोग क्रिएट करते हैं, एक और डिव मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। और इस डिव के अंदर हम लोगों को बेसिकली दिखाना है दो चीज़ें। एक चीज़, एक तो होगा हमारा ये जो कैरेक्टर काउंट है वो हमको दिखाना है, और दूसरा ये आइकन हमको यहाँ पे दिखाना है। सो, फ़िलहाल मैं जाता हूँ मेरी एप्लीकेशन में एक बार फिर से और कैरेक्टर काउंट को दिखाते हैं। कैरेक्टर काउंट को दिखाने के लिए एक काम करते हैं, एक नया हम लोग कंपोनेंट यूज़ करते हैं, that is typography. So typography एक कंपोनेंट है मटेरियल Material-UI के अंदर, uh, जिसमें हम लोग बेसिकली हमारे टेक्स्ट को uh, लिखने के लिए टाइपोग्राफी को यूज़ करते हैं। सो टाइपोग्राफी कुछ नहीं है, हमको जब भी टेक्स्ट वगैरह लिखना होता है सो हम लोग टाइपोग्राफी को यूज़ करते हैं, राइट। टाइपोग्राफी के बारे में और आप देख सकते हैं Material-UI की ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन में जाके, बट मैं आपको ऑल ओवर अगर समझा दूँ तो इसके अंदर हम लोग बेसिकली टाइपोग्राफी को किसी भी टाइप का कंपोनेंट बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं चाहूँ तो मैं इसको एक स्पैन टैग बना सकता हूँ। तो अगर मैं ऐसे बना रहा हूँ तो मुझे आप इसको स्ट्रिंग में देना होगा, नॉट इन एक्सप्रेशन। सो मैंने इस टाइपोग्राफी को बना दिया है एज अ स्पैन, और बेसिक जो यूज़ केस है इसका वो यही है कि मुझे एस एक्स प्रॉप मिल जाता है। अब इसके अंदर हम लोग हमारे टेक्स्ट का थोड़ा सा कलर दे, कलर दे देते हैं। ग्रे कलर हमको चाहिए। फॉन्ट साइज़ मैं सेट कर देता हूँ। फॉन्ट साइज़ मुझे चाहिए वन ट्वेल्व पिक्सल्स का। एंड आफ्टर दैट मुझे चाहिए मार्जिन राइट से थोड़ा सा, सो ज़ीरो पॉइंट फाइव आर ई एम हम लोग दे देते हैं मार्जिन राइट। इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर दिखाना है हमारे कैरेक्टर काउंट को। सो कैर काउंट हमने ऑलरेडी एक वेरिएबल बना रखा है, कैर काउंट हमको यहाँ दिखेगा एंड हम स्लैश करके यहाँ दिखा देंगे 500, राइट। यानी कि हमारी जो लिमिट है वो 500 है, 500 और 500 लिमिट है, और 500 से ज़्यादा अगर आप कैरेक्टर टाइप करोगे तो नहीं दिखेगा। सो जैसे ही मैं टाइप करता जाऊँगा यू कैन सी हमारे जो कैरेक्टर काउंट है बढ़ते जा रहे हैं and that functionality is working perfectly fine. इसमें एक काम करते हैं हम लोग, हम लोग हमारे इस डिव को भी थोड़ा सा स्टाइल दे देते हैं। डिस्प्ले प्रॉपर्टी हम लोग यूज़ करेंगे सबसे पहले तो। डिस्प्ले में इसको दे देता हूँ फ्लेक्स अगेन। उसके बाद अलाइन आइटम्स हम लोग कर देते हैं centre, A L I G N align, align items centre, control S save. So vertically दोनों चीज़ें अब सेंटर हो जाएंगी, जो भी इस कंटेंट के अंदर होगा। अभी तो एक ही चीज़ है। नेक्स्ट हम लोगों को ऐड करना है एक मेजर functionality हमारी एप्लीकेशन में, that is this. यहाँ पर I am not sure why यह मुझे ये दिखा रहा है, बट आपने नोटिस किया होगा कि यहाँ पर हमारे पास में एक कीबोर्ड का ऑप्शन आता है। I am not sure वो कीबोर्ड का ऑप्शन क्यों नहीं दिखा रहा मुझे, या मैं क्या सेटिंग कर रखी है। सो बेसिकली हम लोग यहाँ पर एक कीबोर्ड का आइकन ऐड करेंगे जिस पे जैसे ही यूज़र क्लिक करेगा हम लोग Virtual keyboard एक ऐड करेंगे हमारी एप्लीकेशन में, right. So virtual keyboard add करने के लिए हमको एक पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा। हम लोग बेसिकली एक कीबोर्ड, React-simple-keyboard को यूज़ करेंगे। सो, मैं पहले आपको दिखा देता हूँ कौन सा हम लोग पैकेज यूज़ करने वाले हैं। React-simple-keyboard अगर मैं सर्च करूँ, सो ये जो पहला पैकेज आ रहा है एन पी एम का, इसी को हम ओपन करते हैं और ये बहुत ही सिंपल तरीके से हमको React एप्लीकेशन के अंदर कीबोर्ड, ब्यूटीफुल से कीबोर्ड ऐड करने के लिए हेल्प करेगा। सो इस एन पी एम पैकेज को करते हैं हम लोग कॉपी। हमारी एप्लीकेशन में टर्मिनल में एक नया टर्मिनल ओपन हम लोग कर लेते हैं और इसमें करते हैं पेस्ट हमारे इस N P M I React-simple-keyboard को। Let's wait for some time जब तक हमारा ये इंस्टॉल होता है। I think install हो भी गया है। सो इसके बाद हम लोग एक काम करते हैं, मैं इसको करता हूँ यहाँ से रिमूव और यूज़ करते हैं हम हमारे इस React-simple-keyboard को। सो React-simple-keyboard को ऐड करने के लिए हमको एक आइकन चाहिए होगा, कीबोर्ड का एक आइकन हमको हमारी एप्लीकेशन में यहाँ पे डालना होगा। सो, उसके लिए हम लोगों को Material-UI के आइकन्स में सर्च करना होगा कीबोर्ड। कीबोर्ड जैसे मैं टाइप करूँगा मुझे मिल गया कीबोर्ड। इसको करते हैं कॉपी। हमारे एप्लीकेशन में टॉप में हम लोग इसको कर लेते हैं इंपोर्ट और कीबोर्ड आइकन को हम लोग यूज़ करेंगे। सो मैं इसको करता हूँ कॉपी। एकदम लास्ट में टाइपोग्राफी के जस्ट बाद में मुझे कीबोर्ड आइकन चाहिए। So let me add the keyboard icon, let me make it self closing and in S X prop, क्योंकि ये भी एक Material-UI का एक कंपोनेंट है तो एस एक्स प्रॉप इसमें आराम से काम करेगा। एस एक्स प्रॉप में हम लोग सबसे पहले तो दे देते हैं थोड़ा सा मार्जिन इसको। सो वन रैम का मैं मार्जिन दे रहा हूँ। कलर मैं इसको दे देता हूँ अगेन ग्रे, क्योंकि हमारे सारे आइकन ग्रे कलर के हैं। एंड ऑन क्लिक हम लोगों को इसको देना पड़ेगा एक प्रॉपर्टी, या जैसे यूज़र इस आइकन पे क्लिक करे तो हमारा कीबोर्ड जो है वो टॉगल हो, ओपन हो। तो इसके लिए मैं एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ। इस फंक्शन का नाम मैं दे देता हूँ टॉगल कीबोर्ड।
K E Y B O A R D keyboard. So on click, I think मैं गलत एस एक्स प्रॉप के अंदर मैंने इसको दे दिया, एस एक्स प्रॉप के अंदर नहीं आएगा, उसको यहाँ से करते हैं कट, इसके बाहर में हम लोग करते हैं so copy and toggle keyboard को हम लोग कर लेते हैं ऊपर में define. So just after my functions clear text को भी हम लोगों को भी क्रिएट करना है। हम लोग एक और फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं, toggle keyboard is equals to an arrow function and इसका काम होगा बेसिकली हमारे एक वेरिएबल को सेट करना और अनसेट करना, यानी टॉगल वेरिएबल को चेंज करना। सो, हम लोग एक काम करते हैं, हम लोग एक, एक स्टेट वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं और इस स्टेट वेरिएबल का नाम होगा keyboard, K Y B O keyboard open. Keyboard का यहाँ पे के मैं इसको छोटा कर देता हूँ and comma set K B O A R D keyboard open equals to use state and initially जो हमारा कीबोर्ड होगा वो फॉल्स रहेगा, यानी ओपन नहीं है, ठीक है, फॉल्स साइन फॉल्स। इस वेरिएबल को बेसिकली मुझे सेट करना है हमारे इस टॉगल कीबोर्ड के अंदर। So let's do one thing, set keyboard के अंदर हम लोग कर देते हैं इसको not of keyboard open. So मैं इसको कर देता हूँ नॉट ऑफ कीबोर्ड ओपन। सो अगर कीबोर्ड ओपन ट्रू होगा तो फॉल्स हो जाएगा, फॉल्स होगा तो ट्रू हो जाएगा। बेसिकली प्रॉपर्टी जो है वो टॉगल हो जाएगी। सो, हमारा ऑन कीबोर्ड functionality, ये जो फंक्शन है ये पूरी तरीके से रेडी है। अब हम लोग ऐड करते हैं हमारे एक्चुअल कीबोर्ड को। सो एक्चुअल कीबोर्ड को ऐड करना भी बहुत ज़्यादा सिंपल है, राइट, uh, बट उसके लिए मुझे जाना होगा एकदम इस वाले डिव को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, उसकी I don't think कुछ नीड है हमको। सो, इस डिव के बाहर में, इस बॉक्स के भी बाहर में, यहाँ पर मैं एक चेक लगाता हूँ कीबोर्ड ओपन। अगर कीबोर्ड ओपन है, आ, यानी कि keyboard open equal to equal to true है, तब मैं हमारे keyboard key B O A R D board को मैं करा लेता हूँ import. So let me check हमारा keyboard K Y B O A R D keyboard. तो लेट मी वेरीफाई हमारा कीबोर्ड क्यों नहीं आ रहा है। So let me import keyboard, keyboard from React simple keyboard, React uh, simple T E Y B O A R D keyboard. So let me check one more time. I am P O R T import keyboard from React simple keyboard. और डबल श्योर होने के लिए मैं एक बार मेरे एन पी एम में जाके देख भी लेता हूँ, एक बार मैं मेरे पैकेज डॉट जेसन में जाकर देख भी लेता हूँ React simple keyboard import हुआ भी है या नहीं। So I think React simple keyboard install हो चुका है। मैंने इसको कर लिया है इंपोर्ट मेरे React सिंपल कीबोर्ड से। इस कीबोर्ड को अब मैं यूज़ करूँगा एट द एंड यहाँ पर keyboard, and then I have to make it self closing I think, क्योंकि yes we can make it self closing. मैं इसको करता हूँ यहाँ से कट और सेल्फ क्लोजिंग बनाते हैं। यहाँ पर हमको बस एक प्रॉपर्टी देनी होती है ऑन चेंज। ऑन चेंज में हम लोग देंगे हैंडल हैंडल चेंज, ऐसे N D L E handle change. And on key press पे हम लोगों को बेसिकली एक इवेंट फायर करना पड़ेगा। ऑन की प्रेस पे हम लोग हैंडल की प्रेस नाम का एक फंक्शन बनाएंगे। सो, जैसे ही यूज़र की को प्रेस करेगा, हम चाह हम चाहते हैं हमारे इनपुट में वो वैल्यू आए। फ़िलहाल मैं यहाँ पर एक एल्स कंडीशन और ऐड कर देता हूँ ताकि अगर अगर यूज़र ने कीबोर्ड की आइकन को क्लिक नहीं कर रखा है तो यूज़र को कीबोर्ड नहीं दिखेगा। सो करते हैं कंट्रोल एस सेव। हमारी एप्लीकेशन में एक बार हम लोग जाते हैं हैंडल चेंज और handle input change, handle okay so अभी हमको हैंडल चेंज और हैंडल की प्रेस नहीं मिल रहा है। सो, इन दोनों फंक्शंस को हम लोग कर लेते हैं क्रिएट। सो टॉप में टॉगल चेंज के बाद में मैं एक फंक्शन बनाता हूँ, handle change is equals to a function and arrow function. So handle change में हमको क्या मिलेगा? हैंडल चेंज में हमको मिलेगा कुछ एक इनपुट, एंड इस इनपुट को हम लोग सेट कर देंगे सेट एंटर्ड टेक्स्ट, हमारा सेटर फंक्शन को यूज़ करके जो भी इनपुट हमको मिला है उसको डाल देंगे हम लोग उसमें। एंड कंसोल लॉग करके हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं कंसोल डॉट लॉग कि हमारा इनपुट में हमको क्या वैल्यू मिल रही है। Input is equals to comma, ये क्यों आ रहा है भाई, यहाँ पे हमको डालना है इनपुट, कंट्रोल एस सेव। एक फंक्शन और बाकी है हमारा, इस फंक्शन का नाम होगा टॉगल कीबोर्ड, नहीं सॉरी टॉगल कीबोर्ड हमने ऑलरेडी डिफाइन कर लिया है, इसका नाम होगा handle key press, handle key press. So ये फंक्शन रिसीव करेगा आ, कौन सा बटन क्लिक है, राइट, एंड हम लोग इसको अभी के लिए करा देते हैं केवल कंसोल, कंसोल डॉट लॉग बटन, कौन सा बटन हमने प्रेस किया है वो हमको मिल जाएगा। लेट मी चेक हमारा कीबोर्ड वर्क कर रहा है कि नहीं। जैसे ही मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, सो आई थिंक यहाँ पे कुछ एक इशू है। ओके, सो हमारा जो कीबोर्ड है वो हमको यहाँ दिख तो रहा है, लेकिन इसका स्टाइलिंग बिल्कुल ख़राब सा है। सो मुझे uh, एक चीज़ अभी याद आई कि हमको जब भी React के अंदर uh, इस React-simple-keyboard को यूज़ करना होता है तो हमको इंपोर्ट भी कराना होता है एक सी एस एस फाइल जो बेसिकली इसके सी एस एस को हैंडल करेंगी। सो इंपोर्ट स्टेटमेंट हम लोग लिखते हैं I M P O R T import, हम लोग को वो कराना है React simple S I M P L E simple keyboard slash build file के अंदर से हमको चाहिए हमारे सी एस एस फाइल को, और इस सी एस एस फाइल के अंदर बेसिकली हमारी है index dot C S S. इसको करते हैं सेव और एक बार फिर से देखते हैं। सो यू कैन सी हमारा जो कीबोर्ड है कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। इसको मैं क्लोज़ कर सकता हूँ, वापस टॉगल करके ओपन कर सकता हूँ, और जो भी मैं यहाँ टाइप करूँगा ना वो यूज़र को दिखेगा हमारे इनपुट बॉक्स में। ये हो पा रहा है क्योंकि हमने एक setter function, handle change function set create किया है जिसके अंदर हम लोग एंटर्ड टेक्स्ट को सेट कर रहे हैं, राइट। एंड ये जो बटन वाला है हैंडल की प्रेस, ये बेसिकली आपका बटन का आपको इंस्टेंस देता है कि एक्चुअली कौन सा बटन प्रेस हुआ है। सो अगर आपको कभी कोई functionality ऐड करनी है, एंटर पे आपको एपीआई कॉल करना है, सो आप बेसिकली यहाँ पर कर सकते हो। फिलहाल हम लोग ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग जैसे एपीआई कॉल करेंगे हम लोग यूज़ करेंगे डिबाउंस के कॉन्सेप्ट को। सो, वो थोड़ी देर में देखते हैं कि एपीआई कैसे कॉल करना है, बट फिलहाल हमारी functionality ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यूआई के टर्म्स में कंप्लीट हो चुकी है, राइट। और मैं जैसे ही कुछ भी टाइप कर रहा हूँ सो ये अच्छे से काम भी कर रहा है। हमको एक चीज़ और यहाँ पे चेक करनी है कि ये जो एक्स है यहाँ पर ये काम करे, अब हमारा जो क्लियर है वो काम हो। तो इसको मैंने क्यों अभी तक होल्ड करके रखा है, क्योंकि मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। अगर मैं यहाँ पर बहुत सारा टेक्स्ट लिखता हूँ और पेस्ट करता जाता हूँ, सो यू कैन नोटिस कि हमारे ये जो इनपुट है इसके अंदर ये जो टेक्स्ट एरिया है, इस टेक्स्ट एरिया में आ चुका है एक स्क्रॉल बार। और नॉर्मल जो गूगल होता है, गूगल के अंदर अगर आप इतना सारा टेक्स्ट लिखेंगे तो इसमें स्क्रॉल बार नहीं आता है। So let me show you मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। यहाँ पर अगर मैं बहुत सारा टेक्स्ट लिख दूंगा सो यू कैन सी हमारा जो टेक्स्ट है ना उसमें स्क्रॉल बार तो नहीं आ रहा है, लेकिन ये जो टेक्स्ट एरिया है ये बढ़ता जा रहा है। इसको गूगल ने किस तरीके से हैंडल किया है, इसने अपनी साइज़ जो है, हाइट है, उसको ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ कर दिया। हम लोग भी ऐसा ही कुछ एक सॉल्यूशन हमारे एप्लीकेशन में बनाएंगे। हम लोग स्क्रॉल बार को हटाएंगे और इंस्टीड ऑफ स्क्रॉल बार हम लोग इस टेक्स्ट एरिया का जो हाइट है उसको डायनेमिकली सेट करेंगे। So let's start with our next concept, that is use ref hook. Use ref hook जिसको नहीं पता, यूज़ रेफ हम लोग यूज़ करते हैं जब हमको डायरेक्ट डॉम मैनिपुलेशन करना होता है। ऑल दो React एक ऐसी लाइब्रेरी है जो डायरेक्ट डॉम को मैनिपुलेट नहीं करती, ये एक तरीके से वर्चुअल डोम पे काम करती है और वर्चुअल डोम से ही हम लोग हमारे रियल डोम को मैनिपुलेट करते हैं। हम लोग कभी भी रियल डोम में document dot get element by I D करके कुछ चीज़ हैंडल नहीं करते हैं React के अंदर, ये एक बैड प्रैक्टिस है।
इसी चीज़ को हैंडल करने के लिए मान लीजिए अगर आपको कभी से React में वर्चुअल डोम से कुछ चीज़ नहीं आप अचीव कर पा रहे हो और रियल डोम पे कुछ चीज़ करनी ही करनी है, जैसे आपको कलर सेट करना है इनपुट का, कुछ एक करना है डायनेमिकली, तब हमको यूज़ करना पड़ता है यूज़ रेफ हुक। रेफ मतलब रेफरेंस, और रेफरेंस आपको मिलता है यूआई का, पीस ऑफ यूआई का। सो यूज़ रेफ को यूज़ करके हम लोग ये जो टेक्स्ट एरिया है इसका साइज़ डायनेमिकली हम लोग चेंज करेंगे, डायनामिकली हम लोग इसका साइज़ बढ़ाएंगे, इसकी हाइट को जो है वो ऑटोमेटिकली हम लोग बढ़ाएंगे। सो यूज़ रेफ हुक को यूज़ करने के लिए हमको हमारे इस फंक्शन में हमारे कंपोनेंट के टॉप में एक वेरिएबल बनाना है और इसका मैं नाम देता हूँ text area, text area E R E area ref, text area का रेफरेंस, और इनिशियलाइज मैं कर देता हूँ यूज़ रेफ को। और यूज़ रेफ को मुझे इंपोर्ट भी कराना पड़ेगा, जैसे हम यूज़ स्टेट या यूज़ इफेक्ट इंपोर्ट कराते हैं। सो मैंने यूज़ रेफ को करा लिया है इंपोर्ट। यूज़ रेफ को यूज़ करने के लिए मुझे यूज़ इफेक्ट को भी यूज़ करना पड़ेगा। सो मैं यूज़ इफेक्ट को भी करा लेता हूँ इंपोर्ट। और यूज़ इफेक्ट हुक तब तब चलता है जब जब उसकी डिपेंडेंसीज में कुछ चेंजेस आते हैं, वी ऑल नो that. एक हम लोग वेरिएबल बनाते हैं, इस वेरिएबल का नाम होगा resize text, resize text area, text area is equals to a function. और इस फंक्शन के अंदर हम लोग हमने जो टेक्स्ट एरिया रेफरेंस क्रिएट किया है उसको यूज़ करके जो हमारा करंट एलिमेंट है यानी टेक्स्ट एरिया जिसको रेफर कर रहा है उसका स्टाइल जो होगा उसको हम लोग चेंज करेंगे। स्टाइल के अंदर हम लोगों को हाइट प्रॉपर्टी को चेंज करना है। सो मैं हाइट सेट कर दूंगा बैकटिक्स के अंदर डॉलर लगाकर हम लोग स्ट्रिंग को मैनिपुलेट करेंगे। टेक्स्ट एरिया रेफरेंस की जो करंट हाइट है, करंट डॉट स्क्रॉल हाइट हम लोग सेट कर देते हैं, scroll S C R O double L scroll H E I G H T हम लोग सेट कर देंगे। जितना भी स्क्रॉल हाइट है उसको हम लोग सेट कर देंगे पिक्सल्स में। एंड स्क्रॉल हाइट के बाद हमको यहाँ पे लगाना पड़ेगा पी एक्स पिक्सल्स। एंड इसके बाद हम लोग करते हैं इसको सेव। ये जो फंक्शन है ये बेसिकली हैंडल करेगा हमारे ऑटो साइजिंग को, हमारे टेक्स्ट एरिया के ऑटो साइजिंग को। एक कंडीशन यहाँ पर हम लोग इफ कंडीशन लगाते हैं, इफ टेक्स्ट एरिया रेफ हमारा जो है उसका जो करंट है, मतलब करंट जिस ऑब्जेक्ट के ऊपर हमारा यूज़ रेफ लगा रखा है हमने, अगर वो एग्जिस्ट करता है तो हम लोग टेक्स्ट एरिया रेफ को यूज़ करके करंट जो हमारा आइटम है यानी हमारा टेक्स्ट एरिया उसके ऊपर हम लोग एक ऐड करते हैं event listener, add event listener, L I S T E N E R listener, input हमारा लिसनर होगा। एंड रीसाइज हम लोग कर देंगे इसको रीसाइज टेक्स्ट एरिया कर देंगे और लास्ट में हम लोग पास कर देंगे false. So resize text area चलेगा जब जब भी हमने हमारे इनपुट में कुछ वैल्यू डाली है, ठीक है। सो ये फंक्शन चल के जितनी भी बार यूज़र इनपुट में कुछ डालेगा, हमारा जो इनपुट होगा, हमारा जो टेक्स्ट एरिया होगा वो बेसिकली वो अपने साइज़ को क्या कर देगा, अपने साइज़ को कर देगा रीसेट। और जैसे ही ये काम ख़त्म हो जाएगा, इनपुट कर देगा यूज़र, हम लोगों को बेसिकली जो हमने इवेंट लिसनर ऐड किया उसको रिमूव भी करना पड़ेगा। जैसे ही यूज़र कुछ टाइप करके ख़त्म कर चुका होगा, हम एक काम करते हैं, हम लोग यहाँ पे इफ़ के अंदर एक रिटर्न स्टेटमेंट लगा देते हैं। रिटर्न में हम लोग कहते हैं कि text area reference dot current dot remove event listener हम लोग यूज़ करेंगे, remove event list L I S T E N E R listener. हमने जो इवेंट लिसनर बनाया था, इनपुट बनाया था, इसमें हम लोग रीसाइज टेक्स्ट एरिया को वापस से कॉल करेंगे और पास कर देंगे फॉल्स। सो हमने रिमूव भी कर दिया हमारे इवेंट लिसनर को जो हमने इनपुट पे ऐड किया था। सो, इसका इसका जो बेसिक यूज़ है वो मैं यहाँ पर कमेंट करके लिख देता हूँ। इसका मतलब है क्लीन कर दो, clean up the event listener when the component P O N component unmount unmount, ठीक है। जब कंपोनेंट अनमाउंट होने वाला हो उससे पहले हम लोग हमारे इवेंट लिसनर को कर देंगे क्लियर। हमारा जो यूज़ इफेक्ट हो गया, अब ये किस पे डिपेंड करेगा, ये किसी पे डिपेंड नहीं करेगा। हम लोग यहाँ पर एक एम्प्टी एरे पास कर देते हैं। सो दैट्स ऑल. इसके बाद हम लोगों को कुछ और चीज़ें सेट करनी पड़ेंगी, जैसे कि हमारा जो क्लियर टेक्स्ट वाला फंक्शन था। अब हम लोग एक काम करते हैं, हमारे क्लियर टेक्स्ट की functionality पे वर्क करते हैं। ये बटन जब भी हम क्लिक करेंगे ये क्रॉस वाला, तब हमारा जो क्लियर टेक्स्ट है वो कॉल होता है। मैं यहाँ पे एक फंक्शन, एक इफ़ कंडीशन देता हूँ। अगर हमारा टेक्स्ट रेफरेंस करंट को टारगेट कर रहा है, राइट, तब हम लोग एक काम करते हैं, टेक्स्ट एरिया रेफरेंस में करंट की जो वैल्यू होगी, करंट में जो वैल्यू होगी हमारे इनपुट टेक्स्ट एरिया में, उसको हम लोग कर देते हैं ब्लैंक। और टेक्स्ट एरिया रेफरेंस में जो करंट हम लोग जिस चीज़ को करंटली टारगेट कर रहे हैं उसका जो स्टाइल है, यानी हमारे इनपुट एरिया का, टेक्स्ट एरिया का, उसकी हाइट को भी हम लोग कर देते हैं वापस से ऑटो। सो ऑटोमेटिकली साइज़ भी हमारे इनपुट टेक्स्ट एरिया का क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। और एट द एंड जो हम लोगों का टेक्स्ट एरिया है उसमें हम लोगों को यूज़ रेफ को यूज़ करना पड़ेगा, यानी कि हम लोगों को बताना पड़ेगा हमारे यूज़ रेफ को जो अभी तक हमने कोड लिखा है उसमें हमको बताना पड़ेगा कि आखिर ये किस एच टी एम एल एलिमेंट पे हम लोग रेफर कराना चाह रहे हैं। सो, इस वैल्यू के नीचे में मैं यहाँ इस वैल्यू के नीचे मैं एक प्रॉप पास करता हूँ रेफ, और रेफर करो हमारे टेक्स्ट एरिया रेफ नाम के फंक्शन को। That's what I wanted to say. और क्लियर वाला फंक्शन को भी एक बार चेक कर लेते हैं, हमारा क्लियर फंक्शन भी कॉल हो ही रहा है। एक काम करते हैं, जाते हैं हमारे इस इनपुट पे, एक बार रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पर मैं कुछ एक टाइप करता हूँ, टेस्ट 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 टेस्ट।
सो, बहुत ज़्यादा हमारा स्पेस जो है वो आ रहा है। So I know how to fix this. हमने यहाँ पर जो एक प्रॉपर्टी सेट करी है करंट डॉट स्क्रॉल टेक्स्ट, इसके ऊपर में एक काम करते हैं, हम लोग इसको इनिशियली दे देते हैं auto. So what I am doing is I am making it as auto and let's save it. एक बार रिफ्रेश करते हैं हमारे इस पेज को। सो, अब इनिशियली जब तक हमारा टेक्स्ट इस ओके मैं कंट्रोल एस प्रेस कर दिया, जब तक हमारा टेक्स्ट एक सर्टेन अमाउंट ऑफ हाइट तक, जितनी इसकी हाइट है वहाँ तक नहीं पहुँचेगा तब तक साइज़ नहीं बढ़ेगा। लेकिन जैसे ही उस अमाउंट तक हमारा टेक्स्ट पहुँचेगा, हमारे जो इनपुट है उसका साइज़ क्या होगा, बढ़ता जाएगा। So that's the functionality of actual Google Translate. And same चीज़ हमने यहाँ पर भी करी है हमारे एप्लीकेशन में। I hope that makes sense and this is looking very cool. अब मैं कुछ यहाँ पर अगर मेरे कीबोर्ड से एंटर करना चाहता हूँ सो मैं मेरे कीबोर्ड से भी कुछ कुछ एंटर कर सकता हूँ। That is working perfectly fine. So अब हम लोगों को क्रिएट करना है हमारे राइट टेक्स्ट एरिया को। राइट टेक्स्ट एरिया भी लेफ्ट टेक्स्ट एरिया जैसा ही है। हम लोग एक काम कर रहे हैं, इसको करते हैं पूरे को कॉपी, हमारे राइट टेक्स्ट एरिया नाम के कंपोनेंट में जाते हैं और कर देते हैं पेस्ट। लेफ्ट की जगह जितने भी लेफ्ट लेफ्ट टेक्स्ट एरिया, इसको हम लोग रीनेम कर देते हैं राइट टेक्स्ट एरिया से। टॉप में हमारा फंक्शन है उसको भी हम लोग रीनेम कर देते हैं right text area, control S save. And यहाँ पर हमको जो चीज़ें नहीं चाहिए उनको निकाल देते हैं। कीबोर्ड हमको नहीं चाहिए, कीबोर्ड का आइकन हमको नहीं चाहिए, वॉल्यूम अप आइकन नहीं चाहिए और माइक का आइकन भी नहीं चाहिए एंड क्लोज का आइकन भी नहीं चाहिए, क्योंकि क्लोज हम लोग राइट टेक्स्ट एरिया में नहीं हैंडल करेंगे। सो लास्ट में जितनी भी चीज़ें मैंने ऐड करी हैं, कीबोर्ड का जो भी मैंने कोड लिखा था उसको मैं रिमूव कर देता हूँ राइट टेक्स्ट एरिया में से। इसको करते हैं थोड़ी देर के लिए क्लोज। कीबोर्ड आइकन हम लोगों को नहीं चाहिए यहाँ पे। इवन हम लोगों को आ, ये टाइपोग्राफी भी अभी के लिए नहीं चाहिए। इसको पूरे डिफ को मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ। एंड इसी के साथ में हमारे पास में जो इनपुट कैरेक्टर काउंट है, we don't even need that, right? So I can do one thing, I can remove this entire div, मुझे ये भी नहीं चाहिए। उसके बाद और क्या चीज़ें हमको चाहिए, हम लोग पहले उस पर फोकस करते हैं। ओके ऑल राइट। सो यहाँ पर जो हमको एज अ प्रॉप रिसीव हो रहा है enter text, set enter text, right text area में हमारे प्रॉप थोड़े से चेंज है। राइट टेक्स्ट एरिया में हमको मिलेगा फेच्ड टेक्स्ट, राइट। आपने अगर आपको याद हो तो हमने एक फेच्ड टेक्स्ट नाम का स्टेट वेरिएबल बनाया था जो हमारे डेटा को हमको देगा जब हमारी एपीआई फेच करेगी। सो सेट फेच्ड टेक्स्ट और फेच्ड टेक्स्ट दोनों को ही मैंने कर लिया यहाँ पे इनपुट। लेट मी चेक हमारे इनपुट बॉक्स के अंदर हम लोग क्या पास भी कर रहे हैं इन चीज़ों को। सो हम लोग पास तो नहीं कर रहे, एक काम कर रहे हैं हम लोग इसको पास कर देते हैं। Fetched text should be the fetched text जो हमने स्टेट वेरिएबल बनाया था, और दूसरा हमारा जो प्रॉप होगा वो होगा सेट फेच्ड टेक्स्ट, और इसको भी हम लोग यहाँ पे पास कर देते हैं। सेट F E T C H D fetched text. So component में मैं पास कर रहा हूँ हमारे इन दोनों ही स्टेट वेरिएबल्स को, एंड राइट टेक्स्ट एरिया में मैं इन दोनों को ही रिसीव भी कर रहा हूँ। राइट टेक्स्ट एरिया में हमारे पास में जो रिसाइजिंग का कोड है that is fine. I think what we can do is हम लोग इसको थोड़ा सा चेंज करेंगे। ओके, सो इस रिसाइजिंग के टेक्स्ट, रिसाइज टेक्स्ट एरिया को हम लोग अब यूज़ इफेक्ट से निकाल देते हैं, क्योंकि इस, इस पर्टिकुलर एरिया में जो राइट टेक्स्ट है इस साइड जो है, यहाँ पर हमको खुद से कुछ टाइप नहीं करना। ये जो भी रिसाइज होगा वो डिपेंड करेगा हमारा जो फेच्ड टेक्स्ट है, जो भी हमारे एपीआई ने टेक्स्ट रिटर्न किया है उस पर डिपेंड करेगा। सो मैं यहाँ पर ये जो यूज़ इफेक्ट के अंदर रख, रखा हुआ था उसको मैं बाहर निकाल देता हूँ और इसका नाम सेम रहने देते हैं, रिसाइज टेक्स्ट एरिया, कोड सेम रहेगा, बस हमने इसको यूज़ इफेक्ट के बाहर निकाल दिया। यूज़ इफेक्ट के अंदर भी हमको एक चीज़ चाहिए, हम लोग चेक करेंगे इफ करंट रेफरेंस जो है हमारा, अगर उसमें हम लोग जो इवेंट लिसनर लगा रहे हैं, uh, बाकी सब सेम रहेगा, ये भी सेम रहेगा, और रिटर्न पे हम लोग रिमूव भी कर रहे हैं हमारे इवेंट लिसनर को, दैट इज़ ऑल्सो फाइन। इसके बाद हम लोगों को एक यूज़ इफेक्ट आई थिंक और लगाना चाहिए, uh, और what we can do is we can create another use effect hook, use effect, and in this use effect hook what I will do, I will call my, मैं एक कंडीशन यहाँ पे चेक कर रहा हूँ, if text reference dot current, अगर करंटली हमारा टेक्स्ट एरिया रेफरेंस के अंदर है, सो हम लोग रिसाइज टेक्स्ट एरिया को कॉल कर देंगे सिंपल सा, और ये डिपेंड करेगा हमारे फेच्ड टेक्स्ट पे, यानी कि जब भी मेरा फेच्ड टेक्स्ट चेंज होगा एपीआई से तब मैं रिसाइज करूँगा मेरे इनपुट को। I think that should work. इसके बाद हम लोगों को और क्या चीज़ें चाहिए, कैरेक्टर काउंट की we don't, we don't have any requirement of this. I will close this, I will remove this basically, और इसको भी मुझे कीबोर्ड का भी मुझे कुछ चेंज रिक्वायरमेंट नहीं है। साथ में मुझे हैंडल इनपुट चेंज भी नहीं चाहिए, क्लियर टेक्स्ट भी मैं नहीं करूँगा, सो ये भी मुझे नहीं चाहिए, टॉगल कीबोर्ड भी मुझे नहीं चाहिए। मैं सारे फंक्शन जो भी अननेसेसरी उन सबको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। We don't need any of the other function, right? So we have cleared up almost everything that is not required. अब हम लोग हमारे इस बॉक्स में जाकर थोड़ी सी स्टाइलिंग चेंज करेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं है, हमको यहाँ पर बस एक स्टाइल चेंज करना है। इस जो बॉक्स है हमारा, इसको पहले करते हैं सेव और देखते हैं हमारे एप्लीकेशन में क्या एरर आ रही है। Enter text is not defined, handle input change is not defined. Okay, enter text कहाँ पे यूज़ कर रहे हैं हम लोग, एंटर टेक्स्ट। ओके, ये है वैल्यू एंटर टेक्स्ट की। सो अब एंटर टेक्स्ट तो मिल नहीं रहा, हमको मिल रहा है फेच्ड टेक्स्ट, राइट। तो मैं यहाँ पर इसको चेंज कर देता हूँ फेच्ड टेक्स्ट से। उसके बाद हमको हैंडल इनपुट चेंज नहीं मिल रहा है, सो हैंडल इनपुट चेंज हमको रिक्वायर भी नहीं है, अ, क्योंकि यहाँ पर इसमें मैं कुछ भी टाइप नहीं करूँगा। हैंडल इनपुट चेंज को करते हैं रिमूव। फिर यहाँ पे क्लोज आइकन नहीं मिल रहा है, क्लोज आइकन की भी रिक्वायरमेंट नहीं है, सो क्लोज आइकन को भी यहाँ से करते हैं रिमूव।
आफ्टर दैट हमको कुछ एक एरर मिल रहा है, remove listener, okay no issues. मैंने करा हमारी एप्लीकेशन को refresh. Now you can see ये है राइट साइड का एरिया, ये है लेफ्ट साइड का एरिया। अभी मैं लेफ्ट साइड के एरिया में भी आ, मुझे पॉइंटर दिख रहा है, मैं कुछ टाइप नहीं कर पा रहा क्योंकि मैंने वो लिसनर्स हटा दिए हैं और जो वेरिएबल्स और फंक्शंस रिक्वायर्ड थे कुछ इनपुट करने के लिए वो सब हटा दिए हैं। बट I want कि इस एरिया का जो टेक्स्ट एरिया है इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए और इसका कलर कुछ ऐसा ग्रेश हो जाए। सो, इस केस में मुझे कलर चेंज करना पड़ेगा पूरे बॉक्स का। ये वाला जो बॉक्स है इसमें मैं बैकग्राउंड कलर सेट करता हूँ। यहाँ पे एक और नई प्रॉपर्टी देते हैं, background, P A C K G R O U N D, background colour हम लोग इसको दे देते हैं hash F five F five F five F five F five F five, control S save. So now my application is looking okay, decent है। हमारा जो टेक्स्ट एरिया उसका कलर अभी चेंज नहीं हुआ है। सो टेक्स्ट एरिया में भी हम लोग सेम हमारे बैकग्राउंड कलर को कर देते हैं सेट, कॉपी कर लेते हैं इसको, copy this then a comma and paste it. Now this is looking very very much decent. बस यहाँ पर जो ये पॉइंटर आ रहा है इसको मुझे हटाना है। सो वो भी बहुत ईजी है, मुझे मेरे टेक्स्ट एरिया के अंदर डिसेबल्ड प्रॉपर्टी डालनी पड़ेगी। डिसेबल्ड को मैं कर दूंगा ट्रू, या फिर अगर मैं केवल डिसेबल्ड भी कर दूंगा तो भी वो अपने आप डिसेबल हो जाएगा। मतलब जब भी ट्रू होती है कोई चीज़ तो मुझे ऐसे डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है ट्रू। अगर फॉल्स है तो मैं डिफाइन करूंगा, लेकिन अगर मैं केवल ट्रू है तो उसको डायरेक्टली बस एज अ प्रॉपर्टी यहाँ पे पास कर सकता हूँ, राइट। सो वो बाय डिफ़ॉल्ट ट्रू है। सो हमारा जो टेक्स्ट एरिया है वो भी क्या हो गया है, डिसेबल हो गया है। उसके बाद हम लोगों को थोड़े बहुत आइकन्स की ज़रूरत है। यहाँ पर जो आइकन्स गूगल दिखाता है, so let me show you कौन से आइकन्स हमको मिलते हैं। हम लोगों को खैर गूगल बहुत सारे आइकन सिखाता है, बट मेजोरिटी ऑफ जो आइकन्स हैं हमको यहाँ पर दिख रहे हैं। एक है वॉल्यूम का आइकन, वॉल्यूम का नहीं बेसिकली स्पीकर का आइकन जो हमने यहाँ ऐड किया था वो है, कॉपी आइकन है, थम्स अप थम्स डाउन है और शेयर का आइकन है, राइट। तो ये तीन आइकन्स हम लोग भी हमारी एप्लीकेशन में ऐड कर देते हैं। इस टेक्स्ट एरिया के ख़त्म होने के बाद में यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, मैं एक और डिव क्रिएट कर लेता हूँ। एक डिव मैंने यहाँ पर क्लोज़ किया, एक डिव मैंने यहाँ पर क्रिएट किया हुआ है ऑलरेडी, इसको करना पड़ेगा कैंसिल। ये है डिव हमारा जिसमें हमने आइकन्स पिछली बार ऐड किए थे। सिमिलर वे में मैं यहाँ पर एक डिव नया क्रिएट करता हूँ। ये डिव हमारा होल्ड करेगा सारे राइट साइड के आइकन, राइट, और एक डिव और ऐड करेगा, ये डिव होल्ड, एक डिव और ऐड कर दें, ये डिव होल्ड करेगा सारे लेफ्ट राइट साइड के आइकन। ये लेफ्ट साइड के आइकन, ये राइट साइड के आइकन। लेफ्ट साइड में हमारे पास में ज़्यादा कुछ है नहीं, एक आइकन है that is volume up icon. Volume up icon था या वॉल्यूम डाउन आइकन था, I think volume up icon था। Let me cross verify, V O L U volume up icon. So इसको हम लोग करते हैं कॉपी, और इसका शायद इंपोर्ट स्टेटमेंट भी मैंने हटा दिया होगा। सो लेट मी चेक, अगर इंपोर्ट स्टेटमेंट नहीं है तो मैं कर देता हूँ कॉपी एंड पेस्ट। इस Okay okay, इस वॉल्यूम अप आइकन को मैं करता हूँ copy and I use it inside of my div. Control S save. Again हम लोग इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, हम लोग इसका कलर दे देते हैं ग्रे, ताकि हमारे आइकन एक कलर के हो जाएं सारे। एंड, uh, इस डिव के ऊपर भी मुझे थोड़ी सी प्रॉपर्टी लगानी पड़ेगी, स्टाइल लगाना पड़ेगा। सो, पहला तो मुझे देना पड़ेगा मार्जिन, मार्जिन बॉटम मुझे देना पड़ेगा, margin bottom of I give 0.5 R E M, 0.5 rem R E M, and after that मैं दूंगा मार्जिन लेफ्ट, थोड़ा सा मार्जिन लेफ्ट मैं दे देता हूँ 0.7 R E M and that's it. इसके बाद ये जो हमारा राइट साइड का डिव है, इसमें हम लोगों को दिखाने हैं तीन चार icon. So let me go back to my material icons और सारे आइकन्स को एक एक करके कॉपी कर लेते हैं। पहले तो पहला जो आइकन है वो content, con C O N content copy icon है हमारा, कंटेंट कॉपी आइकन ये वाला, इसको करते हैं कॉपी। टॉप में हम लोग करा लेते हैं इंपोर्ट को पेस्ट। उसके बाद हमको चाहिए थम्स अप थम्स डाउन, तो मैं थम्स जैसे ही लिखूंगा मुझे मिल जाएगा thumbs up thumbs down icon. So ये आउटलाइंड वाला हमको चाहिए, so I will select this one. इसके इंपोर्ट स्टेटमेंट को करते हैं copy and paste. And lastly हमको चाहिए शेयर आइकन, राइट। तो share icon, share, share icon कहाँ पे है, ये वाला icon. So basically share outline icon को मैं कर लेता हूँ कॉपी एंड इसको भी कर लेते हैं हम लोग लास्ट में पेस्ट, कंट्रोल एस सेव। इस डिफ के अंदर एक एक करके इन तीनों ही आइकन्स को कर लेते हैं हम लोग use. Content copy icon, then we have our thumbs up icon, thumbs down icon, sorry, thumbs up and thumbs down दोनों, then our shared outline icon. तीनों ही आइकन्स के ऊपर सेम सा स्टाइल रहेगा हमारा, एस एक्स प्रॉप यूज़ करते हैं। और यहाँ पर हम लोग दे देते हैं मार्जिन राइट से टू, या फिर मैं टू यूनिट दे देता हूँ डायरेक्टली। कलर हम लोग दे देते हैं ऑफकोर्स ग्रे कलर होगा, G R E Y C R what I am, colour होगा grey. And let me check, हमारा कलर तो आ रहा है, नाइस। इसी को करते हैं कॉपी एंड इसमें भी हम लोग दे देते हैं सेम स्टाइलिंग। यहाँ पर भी मैं दे देता हूँ same styling, control S to save and our U I is ready to rock.
तो हमारा यूआई जो है ना पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। Let me show you, अगर मुझे यहाँ पे लैंग्वेज चेंज करनी है, इंग्लिश करना है, तो मैं ना इंग्लिश मैंने यहाँ ड्रॉप डाउन सेलेक्ट किया, इंग्लिश टू हिंदी या फिर इंग्लिश टू मुझे करना है, मान लीजिए हिंदी करना है, और फिर अगर मैं चाहता हूँ नहीं फ्रेंच से सेलेक्ट करना है तो मैं यहाँ दे दूँगा फ्रेंच। सो ये बहुत अच्छे से काम कर रहा है। इंग्लिश टू हिंदी हम लोग अब करते हैं ट्रांसलेट। सो फिलहाल ट्रांसलेशन काम तो नहीं करेगा, लेकिन मैं सब कुछ यहाँ पे आपको यूआई के टर्म्स पे दिखाता हूँ, सब कुछ यूआई के टर्म्स में काम कर रहा है। बस आखिरी चीज़ जो इस एप्लीकेशन में ऐड करनी रह गई है वो है हमारा A P I calling. A P I calling के लिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं my memory, my memory trans M E M O R Y memory, हाँ, my memory translation dot net को। यहाँ पर आप देख सकते हो कि MyMemory translation dot net की जो ए पी आई है ये पूरी तरीके से फ्री है और इसको हम लोग यूज़ करेंगे। इस लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग यहाँ से डायरेक्टली जाकर इस एपीआई को कर लेना कॉपी। यहाँ पर हमको एपीआई बहुत सिंपल सा दिखता है, गेट एपीआई है। गेट एपीआई के अंदर क्वेश्चन मार्क क्यों करके जो पहला पैरामीटर है इसमें हमको डालनी होती है हमारी एग्जैक्ट जो हमको वैल्यू या एग्जैक्ट जो स्ट्रिंग हमको ट्रांसलेट करनी है वो यहाँ पे हेलो वर्ल्ड को ट्रांसलेट कर रहा है। लैंग्वेज पेयर हमको डालना होता है कि कौन सी लैंग्वेज से कौन सी लैंग्वेज में हमको ट्रांसलेट करना है, और ये सेपरेट होता है बाय अ पाइप सिंबल, ये जो स्ट्रेट लाइन है इससे। So English to IT language में इसने ट्रांसलेट किया है, आईटी होगा कुछ इटैलिक वगैरह। सो, uh, मुझे करना है इंग्लिश टू हिंदी, तो मैं यहाँ ई एन, uh, ये पाइप एच आई पास करूँगा। सो ये हेलो वर्ल्ड चेंज हो जाएगा हिंदी में और मुझे उसका आउटपुट मिल जाएगा। That's very simple and straightforward. अब हम लोग ऐड करते हैं हमारी एपीआई कॉलिंग को। हमने जिस तरीके से हमारे कोड को आर्किटेक्ट किया है, हमारी एप्लीकेशन को क्रिएट किया है, मैं आपको एक चीज़ अच्छी बताता हूँ, हमको इन दोनों फाइल्स को अब खोलने की ज़रूरत ही नहीं है। Left text area, right text area की ज़रूरत ही नहीं है। हमने इतना डायनामिक हमारे कोड को बनाया है। मुझे डायरेक्टली चेंज करना है बस इनपुट बॉक्स के अंदर। एपीआई मुझे लगानी है इनपुट बॉक्स के अंदर। इनपुट बॉक्स के अंदर हमारा जो इनिशियल कोड है वो है दोनों चीज़ों को दिखाना, और साथ में हमारे जितने भी स्टेट वेरिएबल्स हैं उनको हमने इस इनपुट बॉक्स के अंदर इनिशियलाइज किया है और पास किया है इन स्टेट वेरिएबल्स को हमारे दूसरे कंपोनेंट्स में वाया प्रॉप। सो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग यूज़ करने वाले हैं हमारी एपीआई। एपीआई कॉलिंग के लिए मैंने एक कस्टम हुक क्रिएट किया है and that is use debounce hook. Use debounce hook का मैं यूज़ केस आपको बताता हूँ। पहले मैं आपको कोड लिखता हूँ, आप मेरे साथ में कोड लिखिए and then after that I will explain you what that code is doing. Input box के टॉप में आपको मैं एक, अ, मैं यहाँ पे कमेंट लिख देता हूँ पहले, और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ custom debounce hook, custom debounce hook, right. And यहाँ पर मैं एक फंक्शन क्रिएट करूँगा, F U N C T N function मैं क्रिएट करूँगा। इसका नाम मैं दे देता हूँ use debounce, D E B O U N C E debounce.
डिबाउंस के अंदर हम लोग दो वैल्यू, दो चीज़ें एक्सेप्ट करेंगे, एक तो होगी वैल्यू और एक होगा डिले। डिले मतलब कितनी देर वेट करने के बाद हम लोग एपीआई कॉल करें, ठीक है। और वैल्यू होगी कि वैल्यू हमको एपीआई में क्या वैल्यू पास करनी है, वो वैल्यू होगी। अभी आप केवल मेरे साथ में कोड को लिखिए एंड एट द एंड आपको समझ में आ जाएगा। एक वेरिएबल हम लोग बनाते हैं डिबाउंस्ड वैल्यू का, and set debounced value, D B O U N C E, debounced value equals to use state. इसकी इनिशियल वैल्यू होगी जो वैल्यू हमको इस हुक को कॉल करने पे मिलेगी एज अ पैरामीटर। ओके, इस हुक के अंदर हम लोग यूज़ करेंगे यूज इफेक्ट हुक को। यूज इफेक्ट हुक बेसिकली चलेगा जब भी हमारा वैल्यू और डिले में कुछ चेंज होगा। सो, ये जो यूज इफेक्ट हुक है ये डिपेंडेंट है इस वैल्यू पे एंड डिले पे। इस यूज इफेक्ट हुक के अंदर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक फंक्शन बनाएंगे, हैंडलर फंक्शन बनाते हैं हम लोग। ये फंक्शन क्या करेगा, इस फंक्शन के अंदर होगा एक सेट टाइम आउट फंक्शन, यानी कि एक टाइम आउट हम लोग क्रिएट करेंगे। टाइम आउट मतलब होता है कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद जब कोड चलता है उसको अचीव करने के लिए हम लोग जावास्क्रिप्ट में सेट टाइम आउट का यूज़ करते हैं। सेट टाइम आउट एक कॉल बैक फंक्शन होता है जो मतलब एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के बाद चलता है, यानी ये पीस ऑफ कोड चलेगा एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम, वो हमको यहाँ पर डिफाइन करना होता है। तो मैं कॉमा लेकर हमारा डिले जितनी देर में चलाना है कोड वो मैं यहाँ डिफाइन कर देता हूँ। डिले कहाँ से मिलेगा, ये जब हम यूज़ कर यूज डिबाउंस को कॉल करेंगे वहाँ से मिलेगा डिले। इतने डिले में हमारा ये हैंडलर फंक्शन चलेगा। हैंडलर फंक्शन का काम होगा सेट डिबाउंस्ड टेक्स्ट को, सेट डिबाउंस्ड वैल्यू को सेट करना या अपडेट करना। और वैल्यू क्या होगी, ये वाली वैल्यू जो हमको रिसीव हो रही है, ठीक है। सो, इसके बाद हम लोग एक काम करेंगे, जैसे ही हमारा यूज सेट टाइम आउट हुक चला यूज इफेक्ट हुक के अंदर हम लोग रिटर्न करते टाइम पे रिटर्न कर देंगे इस यूज इफेक्ट हुक से, रिटर्न हम लोग कर देंगे रिटर्न फंक्शन के अंदर we will return we will return clear time out. मतलब जैसे ही अनमाउंट होने वाला होगा हम लोग हमारे इस टाइम आउट को क्या कर देंगे, क्लियर कर देंगे ताकि चलता ना रहे वो life time. So I think मैंने यूज़ इफेक्ट हुक के अंदर uh, ये जो रिटर्न स्टेटमेंट है मैंने गलत जगह डाल दिया, ये होगा हमारे इस यूज़ इफेक्ट हुक के अंदर, राइट। यूज़ इफेक्ट जैसे ही ख़त्म होने वाला होगा तब रिटर्न करेंगे हम लोग clear time out. I think इतना आपको अभी थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, बट स्टिक अराउंड और I will show you what I actually want to do. हमारा जो इनपुट बॉक्स कंपोनेंट है इसके अंदर अब हम लोग डिबाउंस को यूज़ करते हैं, डिबाउंस एंटर्ड टेक्स्ट, ठीक है। यहाँ पे मैं डिबाउंस को यूज़ कर रहा हूँ। सो डिबाउंस को यूज़ करने के लिए मैं लिखूँगा you const debounced entered Text equals to use debounce, जो हमने कस्टम हमारा फंक्शन क्रिएट किया था। इसमें हम लोग डालेंगे एंटर्ड टेक्स्ट कॉमा 2000, यानी कि 2000 मिली सेकेंड। अब आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, इस कस्टम हुक के अंदर हम दो प्रॉपर्टी एक्सेप्ट कर रहे थे, एक थी वैल्यू और दूसरा था डिले। ये जो वैल्यू है ये है entered text. Entered text already एक हमने स्टेट वेरिएबल क्रिएट किया था। जब भी यूज़र इस लेफ्ट हैंड साइड के इनपुट बॉक्स में कुछ डालता है तो वो एंटर्ड टेक्स्ट के अंदर हमको मिलता है, और एंटर्ड टेक्स्ट के अंदर मैं जो भी वैल्यू उसको पास कर दे रहा हूँ मेरी यूज डी बाउंस में, ये वैल्यू इस यूज डी बाउंस में जा रही है और वैल्यू इस स्टेट वेरिएबल में हम लोग सेट कर रहे हैं using our use effect function. और यूज़ इफेक्ट के अंदर एक सेट टाइम आउट है जो कि एक सर्टेन डिले पे हमारी वैल्यू को सेट करता है, and that delay is what we have defined है 2000। थोड़ी देर बाद हमारा जब भी टेक्स्ट एट टेक्स्ट है वो बेसिकली सेट हो जाएगा। इसका सिंपल सा या ओवरऑल मतलब ये होगा कि जैसे ही यूज़र कुछ टाइप करता जा रहा है, टाइप करने के 2000 मिली सेकेंड के बाद हमारा जो सेट एंटर्ड टेक्स्ट का वेरिएबल हमने क्रिएट किया है ये सेट हुआ। यानी आप भले ही कितनी भी तेज स्पीड में कीबोर्ड पर टाइप कर लो, दो सेकंड आपको रुकना पड़ेगा तब जाके इस वेरिएबल में वैल्यू सेट होगी, राइट। आई होप अब समझ में आया होगा। कितना भी जल्दी टाइप कर लो, कुछ भी टाइप कर लो, दो सेकंड के बाद ही इस वेरिएबल में वैल्यू सेट होगी। ये करने का प्राइम मोटिव ये है कि हम लोग हमारी एपीआई को इंस्टेंटली जैसे ही यूज़र कीबोर्ड पे टाइप कर रहा है वैसे ही नहीं कॉल करने वाले, थोड़ा रुक के कॉल करेंगे, राइट। और यहाँ पर मैं एक यूज़ इफेक्ट और क्रिएट कर रहा हूँ हमारे इस वाले फंक्शन के अंदर, इनपुट इनपुट बॉक्स के अंदर। इस यूज़ इफेक्ट का काम होगा बेसिकली एपीआई कॉल करना। फाइनली हम लोग चेक करेंगे इफ डीबाउंस्ड टेक्स्ट जो भी यूज़र ने यहाँ पे सेट किया है वो अगर सेट हो चुका है तब हम लोग हमारी एपीआई को करेंगे फेच के थ्रू कॉल। फाइनली एपीआई क्या है, एपीआई पे जाते हैं एक बार फिर से, इस एपीआई को करते हैं यहाँ से कॉपी और इन सिंगल कोट या डबल कोट हम लोग इसको डाल देते हैं, या फिर सिंगल कोट डबल कोट की बदली I use backticks. Backticks आपके एस्केप की के जस्ट नीचे ही होगा, आपको मिल जाएगा। और इसको थोड़ा सा फॉर्मेट कर देते हैं एक लाइन में। A P I dot memory dot translate dot net slash get question mark Q के अंदर क्या आएगा, क्वेश्चन मार्क क्यू के अंदर आएगा हमारा डीबाउंस्ड में जो टेक्स्ट है वो। सो स्ट्रिंग मैनिपुलेट करने के लिए डॉलर और करली ब्रेसेस लगाना है। डीबाउंस्ड एंटर्ड टेक्स्ट को यहाँ पे डालना है, यानी जो भी यूज़र टाइप कर रहा है वो यहाँ जाएगा एपीआई में। लैंग्वेज पेयर, अब लैंग्वेज सेट करना बहुत ईजी है। हमने एंटर्ड टेक्स्ट के अंदर में हमारे स्टेट वेरिएबल्स में ऑलरेडी है कि यूज़र ने क्या फ्रॉम सेलेक्ट किया है, क्या टू सेलेक्ट किया है। एक बार फिर से मैं ये सिंटेक्स लिखता हूँ, इसको करते हैं थोड़ा सा लाइन। इस सिंटेक्स के अंदर में मैं डाल दूंगा from language, so multi line में ब्रेक करते हैं, फ्रॉम ट्रांसलेट फ्रॉम लैंग्वेज, एक चेक मैं यहाँ लगा रहा हूँ, अगर ट्रांसलेट फ्रॉम लैंग्वेज ऑल है ना तो मैं इसको इंग्लिश ही कर देता हूँ, क्योंकि हमारी जो एपीआई है वो आई थिंक ऑल सपोर्ट नहीं करती है। सो मैं क्या कर रहा हूँ, जैसे यूज़र ने यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ये सेट कर रखा है अगर डिटेक्ट लैंग्वेज, तो मैं इसको इंग्लिश ही भेज दूंगा मेरी एपीआई में। मैं जानता हूँ इंग्लिश में ही लिखेगा कोई भी। सो डिटेक्ट लैंग्वेज की जो functionality है उसमें मैं इंग्लिश लिख दे रहा हूँ because of of some limitations of our API. So all अगर होगा तो इंग्लिश जाएगा, इंग्लिश होगा तब भी इंग्लिश ही जाएगा, और कोई और लैंग्वेज होगी, हिंदी होगी तब हिंदी जाएगा। सो, अगर ऑल सिलेक्टेड है तो इंग्लिश भेज दो, एल्स हम लोग भेज देंगे जो भी हमारी लैंग्वेज फ्रॉम में सेलेक्टेड है वो। देन हम लोग इस वाले सिंटेक्स को करते हैं क्लोज, बीच में लगाते हैं एक पाइप का सिंबल और एक और हम लोग डॉलर और कर्ली ब्रेसेस ओपन करते हैं। यहाँ पर हम लोग दे देते हैं translate translate to language. So translate from language, translate to language. हमारी एपीआई अच्छे से काम कर रही है, आ, मतलब हमारी एपीआई का यूआरएल बन चुका है। अब लगाते हैं हम लोग दो डॉट देन, क्योंकि फेच के अंदर हमको दो डॉट देन लगाने होते हैं। Dot then, dot then and at the end we have dot catch, C A T C H catch. Catch का कोड मैं लिख लेता हूँ पहले, सबसे ईजी यही होता है ई, और हम लोग कंसोल लॉग करा लेंगे सिंपल सा, console dot log our E, जो भी एरर आई है। देन के अंदर हमको रिसीव होता है रिस्पॉन्स, और ये रिस्पॉन्स होता है in the form of stream of data. So इस रिस्पॉन्स को कन्वर्ट करके हमको रिटर्न करना पड़ता है to our second dot then. So response immediate return as JSON, so response dot JSON, और ये जेसन जाएगा हमारे दूसरे डॉट देन पे, और यहाँ पर मिलेगा मुझे फाइनली मेरा डेटा। इस डेटा के अंदर में मुझे मिलेगा मेरा ट्रांसलेटेड टेक्स्ट, राइट। सो जो एपीआई हमारी हमने कॉल करी है उसमें ट्रांसलेटेड टेक्स्ट हमको मिलता है data dot response data dot translated text के अंदर। इसको आप कंसोल लॉग करा कर कर लीजिएगा एक बार चेक। बट मुझे चाहिए कि सेट फेच्ड टेक्स्ट नाम के मेरे यूज स्टेट में, यूज स्टेट वेरिएबल में, जहाँ पर मैं सेट कर रहा हूँ मेरे फेच्ड टेक्स्ट को, मैं यहाँ पर यूज़ करता हूँ इसको, और डेटा के अंदर से मैं निकालता हूँ response data dot translate translated text को मैं कर देता हूँ सेट। इसको करते हैं कंट्रोल एस सेव, और फाइनली हम लोग हमारी एपीआई को कॉल करते हैं, इंस्पेक्ट करते हैं इस पेज को, जाते हैं हम लोग नेटवर्क में, और नेटवर्क में आपको यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करनी है कि ये वाला जो आइकन है ये रेड हो, यानी कि आप रिकॉर्ड कर रहे हैं जो भी नेटवर्क एक्टिविटी हो रही है। दूसरा आपका ये जो फिल्टर ऑप्शन है इसमें फेच क्लिक हो, फेच मतलब एक्स एच आर जो भी एपीआई आप रिक्वेस्ट करते हैं फेच के थ्रू या एक्स एच आर के थ्रू, एजेक्स के थ्रू, वो आपको दिखेगी केवल। और बाद में हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं कुछ भी टेस्टिंग दिस एप्लीकेशन। दो सेकेंड मुझे रुकना पड़ेगा, वन टू 3 4, okay, दो से ज़्यादा सेकंड हो गए। लेट मी चेक क्या एरर आ रहा है। मुझे यहाँ पे कुछ कुछ एरर मिल रहा है। Let me do one thing हमारी, okay so to fix this I just notice यहाँ पर जो हमने यूज डिबाउंस हुक जो कस्टम हुक बनाया था, इसके अंदर लास्ट में हम लोगों को रिटर्न करना पड़ेगा हमारा debounced value, debounced D E B O U N C T debounced value. So यहाँ से जो डिबाउंस्ड वैल्यू रिटर्न होगी वो जाएगी हमारे, uh, इस, uh, हमारे कंपोनेंट के अंदर, इनपुट बॉक्स कंपोनेंट के अंदर। And after that input box component का जो यूज़ इफेक्ट हो गया ये बेसिकली डिपेंड करेगा तीन चीज़ों पे। सो यहाँ पर जो डिपेंडेंसी अरे वो मैंने डिफाइन नहीं किया था। इस डिपेंडेंसी अरे के अंदर मुझे डिफाइन करना पड़ेगा डिबाउंस्ड एंटर टेक्स्ट के ऊपर हमारा, okay, debounced enter text, then our use effect will depend on translate from text, translate from language के ऊपर हमारा यूज इफेक्ट कॉल होगा। एंड ट्रांसलेट टू लैंग्वेज अगर कोई यूज़र चेंज करता है ट्रांसलेट टू लैंग्वेज, तब भी यूज़ इफेक्ट कॉल होगा और हमारा एपीआई कॉल होगा। सो ये तीन फिक्सेस थे जिनको मैंने इम्प्लीमेंट किया है। एंड टेस्ट अगेन, थोड़ी देर में एपीआई कॉल होगा and we got our result. So हमको मिला है is an invalid target language. So हमको जो लैंग्वेज पेयर है वो ठीक से नहीं गया I think. Let me check language pair. So to check this we have to go to networks tab and uh, let me call this API again, test test, and let me see जो हमारी API है इसके अंदर हमको क्या मिल रहा है। And the payload we are giving, okay, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा ब्रैकेट जा रहा है। So let me check. So here we have one extra curly braces, इसको यहाँ से रिमूव करते हैं। And now I think everything looks good. और अब मैं करता हूँ कुछ टेक्स्ट टाइप कुछ भी, wait for 2 seconds and our API get called. This time we got the result. In the preview you can see we have our response data. Response data के अंदर हमको मिल रहा है translated text. So फिलहाल मैंने इसको कर दिया था कुछ भी, मैं यहाँ पे कुछ और टेस्ट टेक्स्ट देता हूँ, testing this application and let's wait for some time. And जो ये वेटिंग का प्रोसेस है ये हो पा रहा है यूजिंग डिबाउंस कॉन्सेप्ट और इस एप्लीकेशन का परीक्षण कर रहा है। Okay, and now when I change from language, so for example from language नहीं टू लैंग्वेज चेंज करते हैं, मैं इसको ट्रांसलेट करता हूँ फ्रेंच में। So now our application again calls the same API with the same text and our API is giving us this result. अगर मैं same languages select कर लूँगा English, English, so our application gives us an error, our API gives us an error, please select two distinct languages. So that's really cool. So our application is ready and it is completely mobile responsive as well. So that's all in this video. Thank you so much for watching. Have a great day. Happy learning.